अस्सलाम वालेकुम, मैं Huram and welcome to my channel. Bikini area, जिसको प्राइवेट एरिया भी कहते हैं, सेंसिटिव एरिया भी कहते हैं, उसके हेयर किस तरह से रिमूव करें ताकि ज़्यादा देर तक जान छूटी रहे और एरिया भी क्लीन रहे, कोई बम्प्स ना आए, किसी किस्म की कोई रेडनेस ना हो, किसी किस्म की कोई स्किन इरिटेशन ना हो। तो इस पर मैं दो वीडियो बनाऊंगी। एक वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से wax इस्तेमाल कर सक करके आप अपने bikini area के हेयर रिमूव कर सकते हैं। दूसरी वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप अगर wax से आपको पेन होता है तो आप शेव भी कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आपने Waxing करके अपने bikini area को नीट एंड क्लीन करना है, हेयर रिमूव करने हैं। तो बगैर टाइम ज़ाया किए अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन को हिट कर दें ताकि हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। अक्सर लोगों को bikini area में इनग्रोन हेयर का मसला हो जाता है अगर वो हेयर रिमूव करते हैं, और उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि आप चाहे शेविंग कर रहे हो, आप चाहे Waxing कर रहे हो, लेकिन आप ध्यान नहीं देते सही तरीके से किस तरह से करना है। तो जब आप Waxing कर रहे होगे, सबसे पहला स्टेप आपने, चाहे किसी भी एरिया की आप Waxing कर रहे हो, जो भी आपके सेंसिटिव एरिया, आपने सबसे पहले अच्छी तरह से वॉश करना है। और वॉश करने के बाद आपने जैसे नेक्स्ट डे अगर आपने bikini area की Waxing करनी है तो आपने एक दिन पहले यानी 24 आवर्स पहले स्क्रब कर लेना है। Coffee scrub मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताना बताया है, जो कि बहुत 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 इफेक्टिव। स्क्रब करने का ये फ़ायदा होगा कि जो भी आपकी इनग्रोन हेयर है ना, या जो भी आपकी डेड स्किन है वो रिमूव हो जाएगी है। और जिन लोगों को डार्कन bikini area का मसला होता है उनकी डार्कनिंग का इशू भी दूर होता है। तो आपने वॉश करने के बाद स्क्रब करना है पाँच मिनट के लिए, ठीक है, जिस जिस एरिया को आपने हेयर रिमूव करने हैं, और ये आपने 24 घंटे पहले करना है, ठीक है। स्क्रब कर लिया, स्क्रब करने के बाद आप वॉश करें, मॉइस्चराइज करें और 24 घंटे के लिए छोड़ दें। नेक्स्ट डे अब आपने क्या करना है कि आपने अपने एरिया को करना है वॉश। वॉश करने के बाद कोई आपने जो है साबुन नहीं लगाना, कोई आपको ज़रूरत नहीं है किसी भी किस्म के we wash की, वजाइनल वॉश की, ठीक है। आपने चुपचाप पानी से वॉश करना है और उसके बाद आपने उसको सुखा लेना है, ठीक है जी। सुखाने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आपने कोई भी जो घर में आपके पाउडर पड़ा होगा, चाहे कोई बेबी पाउडर है, चाहे जो पाउडर आप यूज़ करें, कोई भी पाउडर आपने लेना है और अपने bikini area पर उसको स्प्रिंकल कर लेना है। अच्छा, पाउडर हम क्यों यूज़ करते हैं, उसका ये फ़ायदा होता है कि जब आप wax इस्तेमाल करोगे ना तो वो सिर्फ और सिर्फ आपके बालों को ही पकड़ेगा, आपकी बाकी स्किन को नहीं, क्योंकि पाउडर एक तरह से आपकी स्किन और wax के दरमियान में बैरियर का काम करता है, ठीक है जी। तो आपने पाउडर स्प्रिंकल करना है और उसके बाद एक्सेस पाउडर को आप झाड़ दें, ठीक है। पाउडर को आपने जो एक्सेस पाउडर था उसको डस्ट ऑफ कर दिया। अब आपने लेनी है wax. अच्छा, bikini area के लिए जो बेस्ट wax होती है ना वो होती है Rica wax, ठीक है।
जो कि हैंडल करने में भी आसान है। Rica wax हो गई, brazilian wax हो गई, स्ट्रिप wax हो गई, ये सबसे आसान वैक्सेज हैं। उसके अलावा जो गोला wax होती है या जिसको sugaring wax भी कहते हैं, halawa wax भी कहते हैं, जिसको आप जो है wax ली और उसके बाद जो है अपने एरिया पर यूं यूं करते हैं और उसके बाद फिर यूं एकदम से पुल कर लेते हैं, फिर आप जो है दूसरे एरिया पर उसको इस तरह से रखते हैं और फिर पुल कर लेते हैं, फिर नेक्स्ट एरिया पर आप इस तरह से उसको रब, रगड़ते हैं और फिर पुल कर लेते हैं। तो ये होती है जी sugaring, halawa, गोला wax, ठीक है, ये भी बहुत आसान होती है। तीसरी wax होती है depilatory wax. Depilatory wax पर भी मैंने बहुत डिटेल्ड वीडियो बनाई है, तो उसका लिंक इन सारे जो भी वीडियोस मैं आपको बता रही हूँ इनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाके चेक कर लेना। तो आपने क्या करना है कि अगर आप स्टार्ट, स्टार्ट करने वालों में से हैं, बिगिनर्स हैं, तो आपने कोई भी wax आप इस्तेमाल करें। मैं आपको ये सारी वैक्सेस मैंने आपको बता दी हैं, अब आपकी मर्जी है जो भी आपको आसानी से मिल जाती है और जो भी आपको आसान लगती है इस्तेमाल करना, उसको आपने लेना है और थोड़े थोड़े एरिया पर लगाना है अगर आप बिगिनर हैं, क्योंकि जो एक्सपर्ट हो गए होते हैं उनको पता होता है कि कितने एरिया पर मैं लगाऊंगी तो आसानी से पुल कर सकूंगी, उसको पुल आउट कर सकूंगी। तो अगर आपको वो नहीं आता तो आपने क्या करना है कि थोड़े थोड़े एरिया पर आपने wax को लगाना है। जैसे कि पहले आप इतने से एरिया पर लगाओ, ठीक है, थोड़ी सी लगाई और उसके बाद अगर आप जो है गोला wax यूज़ करें वो तो मैं आपको बता चुकी हूँ, इस तरह से आपने पुल कर लेना है। लेकिन अगर आप जो है कोई स्ट्रिप रखने वाले हो तो आपने wax लगाई, उसके बाद आपने ऊपर स्ट्रिप रखनी है और फिर उसको एकदम से खींचना है। तो थोड़ी थोड़ी आप लगाएंगे, थोड़ी सी wax फिर लगाओ, फिर उसके ऊपर स्ट्रिप रखी और फिर आपने खींच लिया। ये depilatory wax भी इसी तरह से होती है और बाकी जो वैक्सेस हैं वो भी इसी तरह से ही होती हैं। तो depilatory wax की आप वीडियो देख लेना, आपको ज़्यादा आसानी से पता चल जाएगा। तो थोड़े थोड़े एरिया की आपने wax करनी है। अच्छा, जब आप अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है या आपको ब्लीडिंग होने लगती है तो बेहतर यही है कि आप उसी टाइम छोड़ दो, ठीक है जी, क्योंकि कुछ लोगों की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है। तो आप लोगों को मैं नेक्स्ट वीडियो में शेविंग का तरीका बताऊंगी, वो आप इस्तेमाल कर लो। लेकिन अगर आपकी स्किन बर्दाश्त कर सकती है तो आप इसी तरह से थोड़े थोड़े एरिया में लगाते हुए wax कर लेंगे, ठीक है जी। बाल बहुत ज़्यादा लंबे नहीं होने चाहिए। अगर आपके बाल बहुत लंबे हैं तो आप उनको कैंची से या फिर ट्रिमर से ट्रिम कर लें। बाल आपके इतने होने चाहिए कि wax के साथ आसानी से चिमट जाएं। जितने लंबे बाल होंगे उतना ही आपको दर्द होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि जब आप wax कर लोगे उसके बाद आपने कोई भी ऑयल, जैसे कि बादाम का तेल, नारियल का तेल, सरसों का तेल, कोई भी ऑयल जो आपके घर में अवेलेबल है आपने उससे लेना है। कॉटन पैड पे ले लो, हाथ पे ले लो, रब करो और उसके बाद जो भी आपका एरिया जहाँ से आपने हेयर रिमूव किए हैं वहाँ की क्लेंजिंग कर लो। क्लेंजिंग इन अ सेंस कि आपने हल्का सा मसाज करना है तो जो भी wax होगी ना वो खुद ब खुद ही उस ऑयल की वजह से रिमूव हो जाएगी, ठीक है।
ऑयल किया, wax रिमूव हो गई, कपड़े से साफ कर लो और उसके बाद एरिया को वॉश कर लो। वॉश करने के बाद आपने अपने प्राइवेट एरिया की अगर आप Waxing कर रहे हो, ठीक है, तो आपने लगाना है जी ऊपर फटकरी। फटकरी आपको एलम कहीं से भी बहुत आसानी से मिल जाता है, उसको लेके आपने कुछ नहीं करना, आपने एज it is उसको हल्का सा पानी से गीला कर लो और फिर अपने प्राइवेट एरिया पर उसे रब कर लो। फटकरी बहुत ज़्यादा अफेक्टिव है आपके बालों को ग्रो की, आपके बालों की ग्रोथ को कम करने में, रोकने में, ठीक है जी। तो अगर आप ज़ाहिर है फर्स्ट टाइम तो आपको फ़ौरन रिजल्ट नहीं मिलेगा, आहिस्ता आहिस्ता ही आपको रिजल्ट मिलेगा। तो अगर आप जब भी wax करते हो, अच्छा बहुत लोग ये कहते हैं कि अगर हम wax किए बगैर ही फटकरी इस्तेमाल कर लें तो क्या रिजल्ट मिलेगा? आ, नहीं, उस तरह से रिजल्ट नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जब आप wax से बाल बिल्कुल निकाल देते हो ना और उसके बाद फटकरी रब करते हो तो वो जब आपकी स्किन के अंदर जाती है तो आपकी जो हेयर रूट्स होती हैं, हेयर फॉलिकल्स होते हैं, ठीक है, उनको वो कमज़ोर कर देता है और उसकी वजह से आपके बाल आहिस्ता आहिस्ता निकलते हैं। लेकिन अगर आप शेव भी करते हो तब भी आप फटकरी को यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप फटकरी को सिर्फ wax के बाद ही यूज़ करोगे, ठीक है जी। तो फटकरी अगर आप नहीं यूज़ करना चाहते तो आप इस्तेमाल करोगे जी कोई भी मॉइस्चराइज़र, ठीक है। अगर फटकरी आपने यूज़ किया तो फटकरी को आपने जो है तकरीबन थर्टी सेकेंड्स तक जो है अपने प्राइवेट एरिया पर आप रब करो ताकि वो अच्छी तरह से आपकी स्किन में अब्जॉर्ब हो जाए। और उसके बाद आपने अपने एरिया को वॉश नहीं करना, ड्राई होने देना। ड्राई होने के बाद कोई भी मॉइस्चराइज़र उसके ऊपर लगा लो, मॉइस्चराइज़र, बॉडी क्रीम, कोई भी चीज़ आप लगा लो। तो ये तरीका है कि आप किस तरह से घर में ही अपने प्राइवेट एरिया या सेंसिटिव एरिया या bikini area को wax कर सकते हो। तो यहाँ पर ख़त्म करते हैं आज की वीडियो। आपसे फिर मुलाकात होगी, दुआ में याद रखें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।